हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। आज अपन बात करेंगे abhix Rog V2 का, क्योंकि Redmi Note 5 Pro के लिए नया स्टेबल बिल्ड आ चुका है। तो इसमें आपको क्या कुछ नया देखने को मिलता है और इसमें क्या क्या चेंज किया गया है, तो इसके बारे में अपन बात करेंगे। तो यार अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि क्या होगा जब भी मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं इसमें आपको ऐड ड्रॉअर की। तो आप देख सकते हो ऐप वॉलेट आपको इसमें इस तरह का देखने को मिल जाता है, जो कि लेटेस्ट है 12.6 या 12.5 के अंदर ये ही आ रहा है। तो देख सकते हो इस तरह का आपको मिल जाता है। यहाँ पे screen on time, smart device, notes वगैरह, कैलेंडर, इवेंट वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद में बात करें तो आप देख सकते हो इसमें आपको थीम्स मिलती है जो रोग की है, abhix Rog की। तो इसमें आप देख सकते हो आइकन पैक्स वगैरह आपको इसमें इस तरह का देखने को मिल जाता है, जो ये फ्री इंस्टॉल थीम है। जब मैंने सेटअप कंप्लीट किया तो इस तरह की आपको थीम देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और आपको नेविगेशन बार भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिससे आप क्या स्वाइप अप और स्वाइप आगे पीछे इससे कर सकते हो। उसके बाद में जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ इसका कंट्रोल सेंटर में, तो आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर को आप यहाँ से नीचे स्वाइप अप करोगे पूरा आपके सामने स्वाइप डाउन हो जाएगा। तो इसमें आपको कलर एनिमेशन मिलती है, देख सकते हो रेड रेड कलर का आपको यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ से आप देख सकते हो आपको यहाँ पे डाटा वगैरह, सिम का और गिव परमिशन का भी ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिल जाता है। तो उसके बाद अपन बात करें तो आप देख सकते हो जिस चीज़ को आप अलाउ करोगे उसमें आपका देख सकते हो यहाँ पर जैसे कि अलग अलग कलर का आपको मिल जाता है। जैसे कि साइलेंट करोगे तो आप यहाँ पे यहाँ पे ब्लू कलर मिल जाता है, यहाँ पे आपको रेड कलर देखने को मिल जाता है और ब्राइटनेस वगैरह में भी आपको यहाँ पे भी रेड कलर आपको इसमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद में आपको मीडिया प्लेबैक का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जो भी अच्छी बात है। यहाँ से आप मीडिया वगैरह, म्यूजिक वगैरह को आप यहाँ से आगे पीछे या उसको मतलब वॉल्यूम वगैरह, सॉन्ग बदलना है आपको या उसकी वॉल्यूम को यहाँ से आप एडजस्ट वगैरह कर सकते हो। तो इसमें आपको कंट्रोल सेंटर में इस तरह का आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और आप नीचे आओगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस मोड भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हो परफॉर्मेंस मोड देखने को मिल जाता है। जैसे आप इसको अलाउ करोगे जितने भी आपके बैकग्राउंड में जो भी रन कर रहे होंगे बैकग्राउंड में एप्लीकेशन, उसको यह फोर्स स्टॉप कर लेगा और आपका मोबाइल का पूरा मेमोरी क्लीन कर देगा। तो इस तरह से थोड़ा परफॉर्मेंस वगैरह इंप्रूव हो जाएगा, बैटरी सेवर वगैरह इस तरह का आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद में अपन बात करते हैं वॉल्यूम वगैरह बटन की। तो वॉल्यूम बटन आपको इसमें किस तरह का देखने को मिलता है, तो आप देख सकते हो आपको इसमें नया वाला जो अभी मिल रहा है 12.5, 12.6 के अंदर, वही आपको इसमें देखने को मिल जाता है। और आप देख सकते हो इसमें आपको सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जैसे आप दिखाऊंगा मैं आपको गैलरी में चल के और आगे। और आप देख सकते हो वॉल्यूम वगैरह पैनल आपको इस तरह का इसमें देखने को मिल जाता है और इसमें आपको पूरी कलर वाले बटन मिल जाते हैं आपको। तो यही है abhix Rog का, और ये खास gaming rom है। और यहाँ से आप इसको साइलेंट वगैरह, यहाँ से डी एन डी मोड वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपने मैनेज कर सकते हो, टाइमर, स्लाइड्स वगैरह सब कुछ यहाँ से हो जाएगा। उसके बाद में अपन बात करते थे इसकी सेटिंग वगैरह की। तो सेटिंग में आप देख सकते हो पूरा सेटिंग के कलर वगैरह, टॉगल्स वगैरह पूरा चेंज कर रखे हैं इन्होंने, आइकन पैक्स वगैरह।
जो भी आप देख सकते हो कि सभी का कलर वगैरह अलग है। जो एम आई में कुछ अलग आता है और इसमें आपको 12.6 में कुछ अलग देखने को मिल जाता है। तो कौन सा रोम है मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी सेटिंग में चल के। आप देख सकते हो Abhix Rog Edition है, 12.6 के ऊपर बेस है और Abhix Rog Edition है, इक्कीस ग्यारह सत्रह बीटा रोम है ये, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको नीचे दिखा लेता हूँ, आप यहाँ पर रेजुलेशन वगैरह सब कुछ यहाँ पर देख सकते हो। ऑल स्पेक्स में जाके आपको सिक्योरिटी पैच इसमें कौन सा देखने को मिल जाता है आप देख सकते हो। यहाँ पे एंड्रॉइड 11 के ऊपर रन कर रहा है और आपको लेटेस्ट नवंबर का सिक्योरिटी पैच इसमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद में कर्नल की बात करें तो अग्नि का, ओल्ड कैम का इसमें आपको कर्नल है जो मतलब बहुत अच्छा कर्नल है, स्टेबल कर्नल आपको दे रखा है वायरेड का। तो Redmi Note 5 Pro का नाम वायरेड है तो इसलिए इसमें वायरेड वगैरह इस तरह। यहाँ पे आपको मेंटेनेंस का भी आपको सब कुछ सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ से बैकअप रीसेट वगैरह सब कुछ आप यहाँ से इजीली से कर सकते हो। उसके बाद में इसमें नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको सिम ट्रे और वाईफाई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो आप यहाँ से इजीली से वाईफाई वगैरह कनेक्ट कर सकते हो। नीचे ब्लूटूथ का मिल जाता है, यहाँ पर कनेक्टिंग शेयरिंग का, और नीचे जाओ पे वॉलपेपर का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे वॉलपेपर के ऊपर तो आपके सामने नई सेटिंग ओपन होगी। तो इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स भी इसमें देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको क्लॉक स्टाइल चेंज कर सकते हो, आप देख सकते हो इसमें भी आपको कलर वगैरह का यूआई देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप आइकन पैक्स को छोटा बड़ा यहाँ से आप कर सकते हो। तो इसमें सब में आपको रेड कलर का मिलता है। और यहाँ पे आप डिफॉल्ट पे जाओगे तो आपको देख सकते हो इसमें Abhix Rog का यूआई भी मिल जाता है। Abhix Rog यूआई मैं आपको सबको अप्लाई करके दिखाऊंगा थीम को। उससे पहले अपन और उसमें क्या फीचर्स आपको चेंजिंग मिल जाते हैं। जैसे लाइब्रेरी में अपन जाते हैं तो आपको सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और यहाँ पे Abhix Rog के बहुत सारे वॉलपेपर भी आपको देखने को मिल जाते हैं, जो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कोई सा भी वॉलपेपर अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि मैं एक वॉलपेपर अप्लाई कर लेता हूँ, आपको दिखा लेता हूँ यहाँ पे, क्योंकि वॉलपेपर से क्या होता है मोबाइल का पूरा लुक चेंज हो जाता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो पूरा वॉलपेपर ही चेंज हो चुका है, तो मोबाइल का लुक ही चेंज हो जाता है वॉलपेपर आप अप्लाई करते हो। उसके बाद में नीचे भी आपको मिल जाता है कुछ हार्ड वर्क वगैरह ऑफ इस तरह के वॉलपेपर है जो आप देख सकते हो नीचे। ये प्री इंस्टॉल है, फ्री वॉलपेपर है और नीचे आप डाउनलोड वगैरह भी कर सकते हो। नीचे रिंगटोन वगैरह, इफेक्ट वगैरह और फॉन्ट साइज वगैरह ये आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में इसमें आपको नेक्स्ट फीचर्स की बात करते हैं तो आपको नीचे मिल जाता है always on display and lock screen. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का आपको स्टाइल्स में आप जाओगे तो इसमें आपको बहुत सारे फ्री इंस्टॉल वगैरह आपको स्टाइल्स वगैरह देखने को मिल जाती है और नीचे भी आप इसमें बहुत सारी डाउनलोड वगैरह कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे डाउनलोड वगैरह का ऑप्शन है, ये आपको प्री इंस्टॉल मिलती है। उसके अलावा आप नीचे कस्टम भी आप बहुत सारी डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरह से इसमें आपको मिल जाता है ऑप्शन। और नीचे आपको देख सकते हो नोटिफिकेशन का भी आपको इसमें मिल जाता है। नोटिफिकेशन लाइट नन करना चाहते हो, लाइट आप स्क्रीन करना चाहते हो, जो भी आप करना चाहते हो वो इसमें आप इजीली से कर सकते हो। उसके बाद में आपको पावर मेन्यू एक्सेस का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे पावर मेन्यू एक्सेस है, वॉलपेपर ऑटोमेटिक चेंज होता है उसका मिल जाता है। फॉर्मेट क्लॉक जैसे मैंने आपको दिखाया था वो भी इसमें आपको मिल जाता है वापस ऑप्शन। और नीचे आप जाओगे चार्जिंग एनिमेशन भी आपको इसमें थ्री टाइप के देखने को मिल जाते हैं जो नए लेटेस्ट है 12.5 12.6 में चल रहे हैं। उसके बाद मैं आपको नीचे दिखाऊं तो मैं आपको डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो लाइट मोड और डार्क मोड का आपको सपोर्ट लाइट मोड, डार्क मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एंटी फेकर मोड भी मिल जाता है। कलर आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। और उसके बाद में आपको रिफ्रेश रेट भी इसमें मिल जाता है, तो देख सकते हो सिक्सटी हर्ट्ज़ का, जबकि इसका पैनल भी सिक्सटी हर्ट्ज़ का ही है, तो थोड़ा सा ज़्यादा इसको अपग्रेड करना चाहिए था। तो उसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे देख सकते हो साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भी आपको कलर वाले बटन, नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ कलर वाला आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसमें आपको देख सकते हो रिपीट कॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है और नीचे जाओगे तो वीडियो कॉलिंग का आपको इनकमिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे एडिशनल सेटिंग भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है, जो आप यहाँ से सभी के साउंड के टच ऑन या ऑफ कर सकते हो, जैसे फ्लैश साउंड हो गया, जो भी आप देख सकते हो यहाँ पे डिलीट साउंड हो गया, म्यूट वगैरह और टच पैड का, ये सब कुछ आप यहाँ से कर सकते हो। और यहाँ पे देख सकते हो साउंड इफेक्ट में आप जाओगे तो आपको मैं दिखा लेता हूँ, अगर आप Xiaomi का एयरफोन यूज़ करते हो तो आपको बेटर क्वालिटी मिल जाएगी साउंड क्वालिटी के अंदर। तो इस तरह के आपको इसमें फीचर्स मिल जाते हैं। और नीचे आपको चलते हैं कंट्रोल सेंटर इसमें नोटिफिकेशन में, तो आपको यहाँ पे देख सकते हो थ्री टाइप की नोटिफिकेशन का मिल जाता है। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन शेड में जाओगे तो आपको यहाँ पे एम आई का चाहिए या एंड्रॉयड का चाहिए, तो आप उसके हिसाब से आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। अगर आप एंड्रॉयड पे रखोगे तो छोटे-छोटे आपके नोटिफिकेशन दिखेंगे बाहर पे, और एम आई का रखोगे तो बड़े-बड़े इस तरह का आपको दिखेगा जो आपके इसमें बता रखा है। उसके बाद में अपन नेक्स्ट फीचर्स की इसमें बात कर देते हैं, तो आपको यहाँ पे नीचे आओगे, यहाँ पे नोटिफिकेशन इफेक्ट मैंने दिखाया था वो भी आपको इसमें वापस दे रखा है। यहाँ पे आपको कलर सेंटर स्टाइल, जो कंट्रोल सेंटर स्टाइल है सॉरी, वो मिल जाता है कंट्रोल सेंटर स्टाइल। नया रखना चाहते हो, ओल्ड रखना चाहते हो, जो भी आप करना चाहते हो यहाँ से इसको सिंपल सी आप अलाउ कर सकते हो। उसके बाद में आप नीचे जाओगे, स्टेटस बार का ऑप्शन मिलता है, जो आप फोर जी आइकन वगैरह यहाँ से शो स्पीड कनेक्शन सब कुछ कर सकते हो। बैटरी इंडिकेटर में जाकर बैटरी का भी आप परसेंटेज वगैरह इस तरह से आप देख सकते हो, चेंज वगैरह कर सकते हो, जो भी आपको पसंद है इसमें आप कस्टमाइज कर सकते हो। उसके बाद में आपको नेक्स्ट ले जाऊँ मैं, आपको यहाँ पे होम स्क्रीन मिल जाती है, जो इसको आपको सिस्टम ऐप का लॉन्चर का सपोर्ट देखने को मिलता है। आपको यहाँ पे क्लिक करोगे सिस्टम लॉन्चर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और आपको यहाँ पर नेविगेशन सिस्टम बार नेविगेशन का भी ऑप्शन मिलता है, तो आप बटन्स का मिल जाता है, गेस्चर्स का मिल जाता है। आपको इसमें बटन दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो बटन आपको इसमें इस तरह के इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। तो जैसे मैं क्लिक करता हूँ, वापस दिखा देता हूँ आपको, इसमें गेस्चर्स पे क्लिक करता हूँ मैं, इसमें बटन, ठीक है। तो जैसे मैं बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, बटन इनेबल नहीं हो रहा शायद इसमें, यार ये कुछ प्रॉब्लम वगैरह लग रही है मेरे को। जैसे मैं दो मिनट बाहर निकल के देखता हूँ इसको, तो यार इसमें थोड़ा सा मुझे ये बग्स लग रहा है क्योंकि बटन इनेबल नहीं हो रहा। आपको सामने मैं जैसे ही टैप कर रहा हूँ, गेस्चर्स पे क्लिक कर रहा हूँ, गेस्चर्स इनेबल हो रहा है। जैसे बटन पे टैप कर रहा हूँ तो बटन का ये मतलब गेस्चर्स थोड़ा बड़ा सा हो जा रहा है। जैसे आपको देखना मैं दिखा लेता हूँ, ये देख सकते हो थोड़ा भारी सा हो रहा है, लेकिन बटन इसमें नहीं आ रहा, नहीं बाहर निकल रहा है। तो मैं भी एक थोड़ा कुछ प्रॉब्लम इसमें बग्स वगैरह है, तो आपको अगर गेस्चर्स इसमें यूज़ करना होगा, बटन आप यूज़ करते हो तो आप इसको, अगर आपकी आदत नहीं है तो यार फिर इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, आप इसको इंस्टॉल करोगे तो यही इसमें प्रॉब्लम होती है abhix Rog में, कभी कभार हो जाती है, बाहर तो नहीं हो पाती है।
उसके बाद में आप नीचे देख सकते हो ऐप ड्रॉअर का ऑप्शन आपको इसमें देखने को, जैसे मैंने आपको दिखाया था ऐप ड्रॉअर मिल जाता है, क्लासिक भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड वगैरह का भी ऑटो आप कर सकते हो, वाइट ब्लैक जो भी आपको रखना चाहिए वो कर सकते हो। उसके बाद में आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे आप double tap to home screen search bar का आप ऑप्शन मिलता है, तो आप इसको गूगल का रखना चाहते हो, जो भी आपको पसंद है वो आप इसमें कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आपको ऑरेंज रिसेंट आइटम का भी ऑप्शन देखने को, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ से कर सकते हो। सिंपल सी शो मेमोरी ट्रेसेस भी आप यहाँ से कर सकते हो। तो ये आपको होम स्क्रीन में सेटिंग मिलती है, तो थोड़ा सा ये बक्स लगा यार मुझे यार ये बटन्स वगैरह का। और यहाँ पे आप जाओगे तो फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक वगैरह आपको ये सब कुछ इसमें देखने को मिल जाता है, सेकंड स्पेस वगैरह जो ये नॉर्मल सी यूआई है। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी ऐप्स का आपको सपोर्ट देखने को मिलता है, तो इसमें भी पूरा अपडेट है, लेटेस्ट सिक्योरिटी ऐप्स इसमें आपको दे रखा है। तो आप देख सकते हो सिक्योरिटी एडिशनल सेटिंग वगैरह आप यहाँ से privacy protection, find my device वगैरह सब कुछ आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद में आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप नीचे जाओगे बैटरी का भी आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो नया बैटरी का आपको दिया गया आप देख सकते हो बैटरी सेवर बैलेंस परफॉर्मेंस का जो भी बैटरी का नया अपडेट आ रखा है जो इसमें भी इन्होंने दे रखा है, तो अच्छी बात है क्योंकि थोड़ा इंप्रूव किया है। यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता है, नीचे आपको एडिशनल सेटिंग का मिल जाता है, टाइम डेट रीजन वगैरह, और क्लियर स्पीकर भी आपको मिल जाता है कि स्पीकर में आपके अगर कुछ प्रॉब्लम हो। मेमोरी एक्सटेंशन का, ब्यूटी फॉर वीडियो कॉल का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो अच्छी बात है। इसमें आपको फुल स्क्रीन डिस्प्ले और साउंड इफेक्ट वगैरह सब कुछ आपको इसमें देखने को मिल जाता है। आप जैसे नीचे जाओगे टाइम स्क्रीन टाइम भी मिल जाता है, आपने कितना डाटा क्या यूज़ किया तो ये भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। और फोकस मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है आपको इसमें। और नीचे आपको देख सकते हो स्पेशल फीचर्स में मैं बताऊँ तो स्मार्ट टूल बॉक्स का भी आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो फ्लोटिंग विंडो की तरह इसका आप यूज़ कर सकते हो। जैसे इसको अलाउ करोगे छोटा सा यहाँ पे नेविगेशन बार आ जाएगा, आपको स्वाइप अप करना पड़ेगा और आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन वगैरह आ जाएंगे। तो इसका यूज कैसे कि आप कर सकते हो, यहाँ से ऐप्स वगैरह भी इसमें जोड़ सकते हो। जैसे आप बाहर चले जाते हो होम स्क्रीन के ऊपर, तो यहाँ पर जैसे कुछ काम कर रहे हो आप तो इसको यहाँ से अलाउ कर सकते हो और बीच में यहाँ से कुछ भी काम कर सकते हो बीच में, इस वजह से इसका काम कर सकते हो। जैसे आप जैसे इस पर काम करना चाहते हो इस तरह से छोटा सा फ्लोटिंग विंडो ओपन हो जाएगा। इस तरह से स्मार्ट टूल में आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो ये भी मतलब एक फीचर्स काफ़ी अच्छा है स्मार्ट टूल का, तो फ्लोटिंग विंडो ही है एक तरह का ये, लेकिन काम कर लेता है। यहाँ पे आपको गेम ऐप्स वगैरह, वीडियो ऐप्स वगैरह यहाँ से आप ऐड कर सकते हो स्मार्ट टूल में, तो ये भी इसमें एक अच्छा दिया है। ये फीचर्स आपको मिल जाता है, नीचे जाओगे स्पेशल फीचर्स में यहाँ पे मिलता है। उसके बाद मैं आपको दिखा दूँ, मैं यहाँ पे front camera assistant, floating window, second space और काइड्स स्पेस वगैरह आपको लाइट मोड वगैरह ये सब कुछ स्पेशल फीचर्स में मिल जाता है। यहाँ पे गूगल अकाउंट वगैरह ये आपको देखने को मिल जाता है। और जैसे आप होम स्क्रीन पर करोगे टैप तो यहाँ पे भी आपको फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये भी आपको एक अच्छा है कि आप इसको भी कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो, तो ये मिल जाता है। उसके बाद मैं आपको इसमें गैलरी वगैरह में आपको मैं कुछ दिखा लेता हूँ और आपको थीम वगैरह में भी दिखाना है इसका। थीम में आपको इसमें कौन कौन सी थीम मिलती है। जैसे मैं आपको ले जाऊँ इसकी थीम स्टोर में, माई अकाउंट पे जाओगे आप, यहाँ पे थीम स्टोर आपको मिल जाएगा और आप देख सकते हो यहाँ पे आपको थ्री टाइप की थीम मिलती है। तो जैसे आप इसको अप्लाई करोगे तो इसमें देख सकते हो कंफर्टेबल का इशू बता रहा है, तो इसको अप्लाई तो आप कर लेते हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो इस तरह से इसका आइकन पैक्स वगैरह पूरा चेंज हो जाएगा। तो ये फ्री इंस्टॉल थीम वगैरह आती है इसमें, तो इस तरह से आप आइकन पैक्स कर सकते हो। अगर नेक्स्ट थीम की अपन बात करते हैं, नेक्स्ट थीम में आपको किस तरह का इसमें आपको यूआई वगैरह देखने को मिलता है। तो abhix Rog यूआई है इसका नाम भी, तो इसमें भी कंपेटेबल का इशू बता रहा है, पता नहीं थीम में ये बग्स क्यों रख लेते हैं यार, देख सकते हो। तो इसमें इस तरह का आपको पूरा सिस्टम वगैरह मिल जाता है। तो आप देख सकते हो एक तरह से मतलब अच्छा लगता है यूआई पूरा, जो भी आपको पसंद हो यार आप मतलब वो अप्लाई करके इसमें रख सकते हो। उसके बाद में अपन मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी गैलरी वगैरह में चल के कि गैलरी में भी इसमें कुछ नया फीचर्स वगैरह दिया है या नहीं दिया है। तो मैं गैलरी ऐप्स यहाँ से सर्च कर लेता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब मैं आपको दिखा लेता हूँ कि इसमें जूम आउट वगैरह जो नया फीचर्स भी दे रखा है जो है इसमें, हाँ तो वो फीचर्स भी इसमें है। आप जूम आउट वगैरह जूम इन यहाँ से आप इजीली से कर सकते हो। तो ये फीचर्स मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जैसे कि अपन कोई एक फ़ोटो वगैरह इन यहाँ पर ले लेते हैं, आपको मैं दिखा लेता हूँ कि यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको फ़िल्टर वगैरह, ब्यूटी मोड वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। अगर इसमें अपन कैमरा की बात करता हूँ कि कैमरा क्वालिटी वगैरह, कैमरे में कोई बग्स वगैरह तो नहीं है, तो आपको मैं दिखा लेता हूँ सिंपल सी। एआई का आपको इसमें सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो कैमरा क्वालिटी आपके सामने है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो जैसे मैं इसके आपको दिखा लेता हूँ फ़ोटो वगैरह, तो फ़ोटो जैसे एकदम शार्पनर है, कुछ भी इसमें प्रॉब्लम वगैरह नहीं, आपको एआई मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो और इसमें वीडियो क्वालिटी की अपन अगर बात करते हैं, वीडियो क्वालिटी आपको इसमें क्या देखने को मिल जाती है। जैसे सेटिंग पे जाएंगे, सेटिंग के अंदर जाना है आपको, यहाँ पे आप देख सकते हो वीडियो क्वालिटी मैं आपको दिखा लेता हूँ। आपको फोर के थर्टी एफ एस का आपको इसमें सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मतलब ये भी एक अच्छी बात है क्योंकि फोर के थर्टी एफ एस का आपको इसमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो एक बात से बोले तो रोम एकदम एकदम स्मूथ है, कुछ भी इसमें प्रॉब्लम वगैरह आपको नहीं है। ऐप्स ओपनिंग भी इसमें काफ़ी फास्ट है क्योंकि मेरी मेमोरी इसमें भरी हुई है, दस जी बी इसमें स्टोरेज भरा हुआ है। उसके बाद में भी ऐप ओपनिंग इसमें काफ़ी फास्ट वगैरह है। तो आपको मैं देख सकता हूँ कोई भी ऐप्स वगैरह कुछ भी लैग वगैरह या नहीं हो रहा है। तो मतलब एकदम मुझे तो रोम में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं लग रही है, अच्छी है। तो आप इसको डेली ड्राइव वगैरह में यूज़ कर सकते हो, जैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया सब कुछ ऑन हो चुका। अगर यार आपको वीडियो पसंद आया हो तो यार प्लीज़ यार सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कीजिए, ताकि इस तरह का जब भी मैं वीडियो बनाऊँ तो आपके पास नोटिफिकेशन मिल सके। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।